हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने यूट्यूब चैनल Edupur में। तो दोस्तों, हमारी आज की वीडियो है सांख्यिकी से रिलेटेड, यानी स्टैटिस्टिक जिसे हम इंग्लिश में कहते हैं। तो मैं ये नहीं कहूँगी कि ये वीडियो केवल बीए वालों की है या केवल एमए वालों के लिए या बीएड वालों के लिए, अपितु ये वीडियो सभी के लिए, उन सभी के लिए जिनके एग्जाम में रिसर्च पेपर आता है। ठीक है, बीए की अगर बात करें तो कुछ कॉलेजेस में आ, जैसे इलाहाबाद यूनिवर्सिटी में भी बीए थर्ड ईयर में स्टैटिस्टिक्स के पेपर को रखा जाता है। एमए में भी ये टॉपिक्स आते हैं, बीएड में भी आते हैं। तो आशा करती हूँ ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रहे। आज का हमारा पहला टॉपिक है जिसे आप टॉपिक वन या फिर चैप्टर वन भी कह सकते हैं, क्रियात्मक अनुसंधान। तो आज हम बात करेंगे कि क्रियात्मक अनुसंधान क्या होता है, इसके कितने प्रकार हैं, कितने रूप हैं, इसके कितने पद होते हैं, क्या स्रोत हैं, क्या उद्देश्य हैं तथा क्या गुण हैं। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। आशा करती हूँ कि ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रहे। तो क्रियात्मक अनुसंधान के बारे में जानने से पहले हम जान लेते हैं कि अनुसंधान क्या होता है, यानी रिसर्च किसे कहते हैं। तो अनुसंधान को समस्याओं के अध्ययन की एक वैज्ञानिक पद्धति माना जाता है जो ज्ञान की खोज के लिए मतलब किया जाता है। तो अनुसंधान से हम क्या कह रहे हैं कि हम किसी चीज़ के बारे में खोज रहे हैं, सर्च कर रहे हैं, रिसर्च कर रहे हैं। तो अनुसंधान को समस्याओं के अध्ययन के लिए वैज्ञानिक पद्धति माना जाता है और ये अनुसंधान के द्वारा ही ज्ञान की खोज की जाती है या फिर ज्ञान की खोज के लिए इस्तेमाल किया जाता है। तो ये कहा जा सकता है कि अनुसंधान एक क्रमबद्ध वैज्ञानिक वस्तुनिष्ठ सउद्देश्य क्रिया है जिसका प्रमुख उद्देश्य ज्ञान के क्षेत्र में वृद्धि करना है और सत्यता की पुष्टि करना है तथा नए तथ्यों, सत्यों और सिद्धांतों का निर्माण एवं प्रतिपादन करना होता है। तो ये सभी अनुसंधान कहलाते हैं। तो अनुसंधान का एक अन्य रूप शैक्षिक अनुसंधान भी होता है जिसे हम एजुकेशनल रिसर्च कहते हैं। यानी देखो, रिसर्च तो कई प्रकार के होते हैं, यानी हम किसी भी एरिया में अगर रिसर्च कर रहे हैं, चाहे साइंस डिपार्टमेंट्स में कर रहे हैं, चाहे बायोलॉजी डिपार्टमेंट में कर रहे हैं, चाहे आ, कोई डॉक्टरी लाइन में रिसर्च किया जा रहा है, सर्वे किया जा रहा है, तो रिसर्च तो कई एरिया में होते हैं। लेकिन जो शैक्षिक क्षेत्र में यानी हमारे शिक्षा शास्त्र से संबंधित या फिर समाजशास्त्र से संबंधित जो अध्ययन किए जाते हैं, रिसर्च किए जाते हैं, उसे शैक्षिक अनुसंधान या फिर एजुकेशनल रिसर्च कहते हैं। तो शैक्षिक अनुसंधान का भी अंतिम लक्ष्य शिक्षण नियम, शिक्षण सिद्धांत और उनका प्रतिपादन करना, उनकी पुष्टि करना तथा समस्या से संबंध में परिणाम निकालना होता है। तो दोस्तों, शैक्षिक अनुसंधान दो प्रकार के होते हैं। एक पहला होता है क्रियात्मक अनुसंधान और दूसरा होता है मौलिक अनुसंधान। तो आज हम क्रियात्मक अनुसंधान के बारे में बात करेंगे। हमारी नेक्स्ट वीडियो में हम मौलिक अनुसंधान के बारे में भी बात करेंगे। तो चलिए जान लेते हैं क्रियात्मक अनुसंधान यानी Action research की प्रस्तावना देख लेते हैं। क्रियात्मक अनुसंधान विद्यालयों की कार्य पद्धति में सुधार एवं विकास करने की एक सबल साधन है। इसके माध्यम से शिक्षक अपनी कक्षा तथा विद्यालय की समस्याएं सुलझाने का प्रयत्न करता है। यानी अनुसंधान क्या करता है, किसी भी समस्या को सुलझाने का प्रयत्न करता है। लेकिन क्रियात्मक अनुसंधान क्या है, ये शैक्षिक अनुसंधान यानी एजुकेशनल रिसर्च से रिलेटेड है। तो ये एक एजुकेशनल रिसर्च का ही टाइप है, यानी जिसे हम क्रियात्मक अनुसंधान कह रहे हैं। तो जब ये एजुकेशनल रिसर्च से रिलेटेड है तो जाहिर सी बात है ये एजुकेशन यानी हमारे शिक्षा से संबंधित तथ्यों की समस्या और, और उनसे संबंधित घटनाओं का अध्ययन करेगा। तो ये कहा जा रहा है कि विद्यालय की, क्योंकि ये एजुकेशनल है तो शिक्षा कहाँ विद्यालय में प्रदान की जाती है, तो विद्यालय की कार्य पद्धति में सुधार और विकास करने का एक सबल साधन क्या है, Action research यानी क्रियात्मक अनुसंधान। इसके माध्यम से ही शिक्षक अपनी कक्षा तथा विद्यालय की समस्याएं सुलझाने का प्रयत्न करता है। तो बेसिकली हम ये कह सकते हैं कि शिक्षा के क्षेत्र में क्रियात्मक अनुसंधान का विशेष महत्व है। शिक्षा के क्षेत्र में कार्य करने वाले व्यक्ति, चाहे अध्यापक हो, प्रधानाचार्य हो, शैक्षिक प्रशासक हो, काउंसलर हो या फिर कोई अन्य पदाधिकारी हो, के कार्यों में क्रियात्मक अनुसंधान एक बहुत ही ज़्यादा सहायक सबल साधन के रूप में समझा जाने लगा है। क्रियात्मक अनुसंधान मौलिक अनुसंधान से बहुत ज़्यादा भिन्न होता है। अब बात करते हैं क्रियात्मक अनुसंधान के शाब्दिक अर्थ के बारे में। तो क्रियात्मक अनुसंधान का अर्थ देख लेते हैं, यानी मीनिंग ऑफ Action research. क्रियात्मक अनुसंधान एक व्यापक तथा मिश्रित शब्द है, यानी ये कई शब्दों का मेल है, जैसे कि Action research यानी ये एक्शन प्लस रिसर्च शब्द दो शब्दों से मिलकर बना है। अब इसमें एक्शन भी दो शब्दों से मिलकर बना है, एक्ट ऑन तथा रिसर्च भी दो शब्दों से मिलकर बना है, री प्लस सर्च, यानी री मतलब बार बार और सर्च माने खोजना, यानी बार बार खोजना। एक्ट ऑन का मतलब होता है कार्य करना, Action research का मतलब है, एक्शन का मतलब है क्रियात्मक और रिसर्च का मतलब है अनुसंधान। तो बेसिकली क्रियात्मक अनुसंधान दो शब्दों से मिलकर बना है, क्रियात्मक प्लस अनुसंधान, यानी एक्शन प्लस रिसर्च से मिलकर बना है। मौलिक अनुसंधानों से विद्यालय की नित्य प्रति समस्याओं का समाधान नहीं हो पाता। इस कमी को पूरा करने के लिए मौलिक अनुसंधान का कार्य पद्धतियों पर आधारित एक प्रकार का सामाजिक अनुसंधान किया जाता है, जिसे क्रियात्मक अनुसंधान कहते हैं। यानी इस अनुसंधान के द्वारा व्यक्ति स्वयं अपनी समस्याओं के समाधान के लिए मार्ग खोजता है, रिसर्च यानी बार बार खोजता है और उनका प्रयोग करता है। आ, दूसरे प्रकार से हम ये कह सकते हैं कि क्रियात्मक अनुसंधान अनुसंधान करता स्वयं ही अनुसंधान और स्वयं ही अनुसंधान के उपभोक्ता होते हैं। तो इस प्रकार हम ये कह सकते हैं कि क्रियात्मक अनुसंधान शिक्षक, प्रधानाचार्य, प्रबंधक, प्रशासक, निदेशक, निरीक्षक अथवा अन्य विद्यालयों के कर्मचारी द्वारा विद्यालय की समस्याओं को सुलझाने के लिए किया जाता है, जिसका लक्ष्य विद्यालय की प्रगति एवं विकास करना होता है और यह कक्षा विद्यालयों में प्रतिदिन उठने वाली समस्याओं का एक समाधान भी करता है और यह शिक्षा के क्षेत्र में परिवर्तन लाने या तेजी से विकास करने का एक प्रयास भी करता है, प्रमुख साधन के रूप में विद्यमान भी है।
अब बात करते हैं क्रियात्मक अनुसंधान से संबंधित परिभाषाओं के बारे में। तो स्टीफन एम कॉरे के अनुसार वह प्रक्रिया जिसके द्वारा अभ्यासकर्ता अपने निर्णय एवं क्रियाओं का मार्गदर्शन, संशोधन तथा मूल्यांकन करने के लिए अपनी समस्या का वैज्ञानिक ढंग से अध्ययन करने का प्रयास करते हैं, उसे लोगों ने क्रियात्मक अनुसंधान कहा। यानी स्टीफन कह रहे हैं कि वह प्रक्रिया जिसके द्वारा कोई भी अभ्यास करता है या फिर अध्ययन करता है अपने निर्णयों और अपनी क्रियाओं का मार्गदर्शन, उनका संशोधन यानी उनसे जो रिजल्ट प्राप्त हो रहे हैं उनका मूल्यांकन करने के लिए वैज्ञानिक ढंग से जो प्रयास करता है उसे क्रियात्मक अनुसंधान कहा जाता है। क्वार्टर वी गुड के अनुसार क्रियात्मक अनुसंधान अध्यापकों, निरीक्षकों, प्रशासकों द्वारा अपने कार्यों एवं निर्णयों में गुणात्मक सुधार लाने के लिए किया जाने वाला अनुसंधान है। यानी गुड कह रहे हैं कि जो भी प्रधानाचार्य, अध्यापकों, निरीक्षकों द्वारा जो गुणात्मक सुधार लाया जाता है समस्याओं में, उसे ही अनुसंधान या फिर क्रियात्मक अनुसंधान कहते हैं। सारा ब्लैकवेल के अनुसार क्रियात्मक अनुसंधान विद्यालयों की समस्याओं से संबंधित विद्यालय कार्यकर्ताओं द्वारा विद्यालय की कार्य प्रणाली में सुधार लाने के लिए किया गया अनुसंधान है। अब बात करते हैं क्रियात्मक अनुसंधान के उद्देश्य के बारे में, यानी क्रियात्मक अनुसंधान या फिर अनुसंधान करने के क्या ऑब्जेक्टिव्स होते हैं जिनके तहत क्रियात्मक अनुसंधान किया जाता है। आ, पहला है विद्यार्थी की कार्यविधि में कुशलता विकसित करना, पाठ्यक्रम के औचित्य एवं अनौचित्य का अध्ययन करना, विद्यालय के प्रबंधक, प्रधानाचार्य, अध्यापक आदि में वैज्ञानिक दृष्टिकोण विकसित करना, प्रशासकों और निरीक्षक की कुशलता में वृद्धि करना, अध्यापकों के व्यवहार में व्यवहारिक परिवर्तन करना, विद्यार्थी के व्यवहार में परिमार्जन करना। यानी क्रियात्मक अनुसंधान का उद्देश्य क्या होता है कि जो विद्यालय की कार्य विद्या हो रही है उसको कुशलतापूर्वक विकसित भी करना और जो पाठ्यक्रम है उसके औचित्य अनौचित्य यानी जो उसके डूज होते हैं, जो मतलब कि लाभ होते हैं, हानि है, उनका भी अध्ययन करना, प्रधानाचार्य, अध्यापक उनकी विभिन्न समस्याओं, उनके दृष्टिकोणों को वैज्ञानिक रूप से विकसित भी करना और उन्हें परिमार्जित भी करना और साथ ही साथ विद्यालय के परिमार्जन, उन्नति, विकास और प्रगति में और तथा वहाँ की विविध समस्याओं को समाधान करने में भी अपना योगदान देना, ये सभी क्रियात्मक अनुसंधान के उद्देश्य है। नेक्स्ट है क्रियात्मक अनुसंधान के लक्षण। तो यह अनुसंधान की वैज्ञानिक पद्धति, इसमें समय व धन कम लगता है, यानी ये अनुसंधान एक वैज्ञानिक पद्धति है, स्टेप बाय स्टेप किया जाता है, इसलिए इसे पद्धति कहा जाता है। इसमें समय एवं धन कम लगता है। इसमें वैज्ञानिक अनुसंधान की सभी विशेषताएं, पद, विधि, परिकल्पनाएं अपनाई जाती हैं। इसके द्वारा अध्यापक, प्रशासक एवं प्रबंधक विद्यालय की दैनिक समस्याओं को वस्तुनिष्ठ, प्रमाणिक एवं उपयोगी निदान खोज लेते हैं, यानी बार बार रिसर्च करके समस्याओं का प्रमाणिक और उपयोगी निदान यानी रिजल्ट या फिर उपाय खोज लिया जाता है। इसके द्वारा अध्यापक छोटे छोटे स्तर पर शिक्षण उद्देश्यों की प्राप्ति सहज कर लेते हैं, यानी जो वो अपने लेसन प्लान्स बनाते हैं कि हमें ये आज स्टूडेंट्स को प्रदान करना है, तो ये उनकी उन उद्देश्यों की प्राप्ति भी सहजता से साथ कर लेते हैं। इस अनुसंधान का क्षेत्र स्थानीय परिवेश तक ही सीमित रहता है, इसके निष्कर्षों का सामान्यीकरण नहीं किया जा सकता। यह दिन प्रतिदिन की कार्यकलापों का अटूट अंग है। यह विद्यालय की रूढ़िवादिता पर प्रहार करता है, यानी आ, सबके मतलब कि वहाँ के जो प्रबंधक हैं, प्रशासक हैं या फिर अध्यापक हैं, तो उनकी रूढ़िवादी सोच या फिर दृष्टिकोण को प्रहार भी करता है और उन्हें विकसित भी करता है। अब बात करते हैं क्रियात्मक अनुसंधान के क्षेत्र के बारे में, यानी क्रियात्मक अनुसंधान का क्षेत्र कहाँ तक सीमित है और उसका अध्ययन बिंदु क्या है। पहला, बालकों की आवश्यकताओं का अध्ययन करना, बालकों की रुचि का अध्ययन करना, अनुशासन की समस्या, सामाजिक समस्या, अधिगम समस्या, पाठ्यक्रम का विकास और अध्यापकों की समस्या। तो ये सभी क्रियात्मक अनुसंधान के क्षेत्र के रूप में है, यानी क्रियात्मक अनुसंधान इन्हीं के इर्द गिर्द रहकर कार्य करता है। तो क्रियात्मक अनुसंधान का लक्ष्य शिक्षक को व्यवहारिक कठिनाइयों को दूर करना है, इसलिए आ, हम इन इसलिए क्रियात्मक अनुसंधान इन क्षेत्रों के तहत कार्य करता है। पहला है तो जिनमें पहला है बालकों की आवश्यकताओं का अध्ययन। पहला है बालकों की आवश्यकताओं का अध्ययन। तो क्रियात्मक अनुसंधान बालकों की आवश्यकताओं का अध्ययन करके उनके व्यक्तित्व का समुचित विकास करने में योगदान भी देता है और कक्षा अध्यापक में बालकों के शारीरिक मानसिक स्तर के अध्ययन करके उन्हीं के स्तर की आवश्यकता के अनुकूल उन्हें अध्ययन की विधि भी चयन करा सकता है। नेक्स्ट है बालकों की रुचि का अध्ययन। तो बालकों की रुचि का अध्ययन करके उनकी रुचि के अनुकूल शिक्षा का विकास भी किया जा सकता है। शिक्षा की मनोवैज्ञानिक उपागम इस बात पर बल देती है कि बालक को उसकी रुचि के अनुकूल शिक्षा दी जानी चाहिए। तो क्रियात्मक अनुसंधान के द्वारा बालकों की रुचि का भी पता लगाया जा सकता है। नेक्स्ट है अनुशासन की समस्या। तो विद्यालयों में जो व्याप्त अनुशासनहीनता होती है, यानी जो बच्चे डिसिप्लिन में नहीं रहते हैं, तो उनका समाधान भी क्रियात्मक अनुसंधान के द्वारा यानी इन पद्धतियों को अपनाकर किया जा सकता है। नेक्स्ट है सामाजिक समस्याएं। तो विद्यार्थी और अध्यापक में अनेक विसंगति सामाजिक कारणों से आ जाती है, डिफरेंसेस आ जाते हैं। इन विसंगतियों को, इन डिफरेंसेस को क्रियात्मक अनुसंधान के द्वारा अध्ययन करके इनका निदान किया जा सकता है। नेक्स्ट है अधिगम समस्या। तो कक्षा में कई बालक जल्दी सीख लेते हैं और कई बालक देर से सीखते हैं। अधिगम यानी अधिगम से मतलब है लर्निंग, यानी सीखने सिखाने से। तो सीखने की क्रिया शिक्षण विधियों पर अधिक निर्भर करती है। सीखने की क्रिया को प्रभावित करने वाले बहुत से कारक होते हैं। क्रियात्मक अनुसंधान उन सब का अध्ययन कर सकता है। नेक्स्ट है पाठ्यक्रम का विकास। तो शिक्षा का उद्देश्य देश काल तथा परिस्थिति के अनुसार <clears throat> बदलता रहता है। पाठ्यक्रम भी बदलते उद्देश्यों की पूर्ति के अनुसार होने चाहिए। इसलिए क्रियात्मक अनुसंधान समाज, देश काल और परिस्थिति का अध्ययन भी करता है और उसी तरह से पाठ्यक्रम का विकास भी करता है। नेक्स्ट है अध्यापकों की समस्याएं। तो ऐसी अनेक समस्याएं हैं जिनका अध्यापकों से सीधा संबंध होता है। अध्यापकों को शिक्षण कुशलता से वंचित करने वाले बहुत से कारक होते हैं। पारिवारिक कारक, सामाजिक कारक, आर्थिक कारक, मानसिक कारक, व्यवसायिक कारक या फिर व्यवसाय में अरुचि। तो ये सभी कारक क्रियात्मक अनुसंधान इन सभी समस्याओं का अध्ययन करके उनके भी निदान को प्रकट करता है। अब बात करते हैं क्रियात्मक अनुसंधान के पद यानी steps of action research. किन किन स्टेप्स का आ, मतलब कि किन किन स्टेप्स का यूज़ करके हम क्रियात्मक अनुसंधान को कंप्लीट करते हैं। तो पहला है समस्या, फिर प्रस्तावना, नेक्स्ट है समस्या की व्याख्या करना, फिर उद्देश्य, नेक्स्ट है समस्या के कारकों का विश्लेषण, क्रियात्मक परिकल्पनाएं, परिकल्पना परीक्षण हेतु रूपरेखा, आंकड़े एकत्र करना एवं सारणीकरण करना, परिणाम एवं मूल्यांकन। तो क्रियात्मक अनुसंधान के टोटल दस स्टेप्स होते हैं जिन्हें मतलब जिन जिनसे गुजर कर क्रियात्मक अनुसंधान को पूरा किया जाता है। यदि समस्या की बात करें तो जिस समस्या का समाधान ढूंढना होता है उसे भली भांति पहचान कर सबसे पहले यानी समस्या की पहचान की जाती है तो उनको परिभाषित भी कर लिया जाता है और समस्या को स्पष्ट शब्दों में सबसे पहले लिखा जाता है। नेक्स्ट है प्रस्तावना। तो समस्या के बारे में अगर हमने जान लिया तो उन पर संक्षिप्त प्रकाश भी डाला जाता है तथा स्पष्ट किया जाता है कि अनुसंधानकर्ता किन आधारों पर कार्य करेगा। नेक्स्ट है समस्या की व्याख्या। तो इसमें समस्या किस प्रकार उत्पन्न हुई, समस्या क्या है, उसका अभिप्राय क्या है और सभी का संक्षेप में विवरण दिया जाता है। तो ये थर्ड स्टेप होता है। फोर्थ स्टेप है उद्देश्य यानी ऑब्जेक्टिव्स। तो समस्या अध्ययन के विभिन्न उद्देश्यों को प्रस्तुत किया जाता है, यानी किस उद्देश्य से समस्या का समाधान खोजा जा रहा है। पांचवा स्टेप है समस्या के कारकों का विश्लेषण करना। तो समस्या के विभिन्न कारकों को विश्लेषण के रूप में प्रस्तुत किया जाता है जिससे कि समस्या को समझने में आसानी हो। छठा स्टेप है क्रियात्मक परिकल्पनाएं। तो समस्या के समाधान के लिए विभिन्न प्रकार की परिकल्पनाएं बनाई जाती है। समस्या का एक संभावित समाधान निकाला जाता है और एक निश्चित दिशा में कार्य करने के लिए कदम बढ़ाया जाता है, जिसे परिकल्पना यानी हाइपोथेसिस बनाई जाती है। फिर सातवां स्टेप होता है परिकल्पना परीक्षण हेतु रूपरेखा बनाई जाती है। तो इस स्तर पर अनुसंधान की एक रूपरेखा तैयार की जाती है। नेक्स्ट है नेक्स्ट आठवां स्टेप है आंकड़े एकत्रित करना एवं उनका सारणीकरण करना। तो जो साधन दिए गए हैं उनकी सहायता से आंकड़े एकत्रित करना और उन्हें सारणियों प्रदान करना। अब ये आंकड़े आप चाहे प्रश्नावली के द्वारा एकत्रित करिए, चाहे सर्वे के द्वारा या फिर वार्तालाप के द्वारा, तो जो भी आपने आंकड़े एकत्रित किए हैं उनका सारणीकरण करना पड़ता है। नेक्स्ट स्टेप है परिणाम। ये कि ये हमारा नौवां स्टेप है। तो उपयुक्त सांख्यिकी का प्रयोग करके परिणाम निकाला जाता है और उसके पश्चात उसका मूल्यांकन यानी एवेल्युएशन किया जाता है। तो ये सबसे लास्ट और दसवां स्टेप है क्रियात्मक अनुसंधान का। तो प्राप्त परिणाम के द्वारा परिकल्पना की सत्यता असत्यता की पुष्टि की जाती है, यानी जो परिणाम प्राप्त हुए हैं वो सत्य है या असत्य है, इसकी पुष्टि की जाती है। तो यदि उस परिकल्पना के अंतर्गत जो परिकल्पना संपादित की गई है तो उन संपादित क्रियाओं द्वारा लक्ष्यों की प्राप्ति होती है तो परिकल्पना को सत्य कहा जाता है, अन्यथा परिकल्पना को अस्वीकृत कर दिया जाता है। आशा करती हूँ यहाँ तक आप लोगों को समझ में आया होगा। ये टेन स्टेप से गुजर कर ही क्रियात्मक अनुसंधान को पूरा किया जाता है।
नेक्स्ट हम बात करेंगे, यानी नेक्स्ट वीडियो में हम बात करेंगे क्रियात्मक अनुसंधान के प्रमुख तत्व कौन से हैं, क्रियात्मक अनुसंधान में समस्याओं का क्या स्रोत है, क्रियात्मक अनुसंधान के गुण कौन से हैं और मौलिक अनुसंधान एवं क्रियात्मक अनुसंधान में क्या अंतर है। मौलिक अनुसंधान क्रियात्मक अनुसंधान की अगर हम कंपैटिबिलिटी में देखें तो थोड़ा कम इंपॉर्टेंट है। क्रियात्मक अनुसंधान बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है, एग्जाम में ज़रूर से पूछा जाता है। मौलिक अनुसंधान शॉर्ट्स में हो सकता है पूछ लिया जाए या फिर टिप्पणियाँ हैं, तो थोड़ा सा ब्रीफ में सिर्फ इंट्रोडक्शन मौलिक अनुसंधान कर देंगे, परंतु मौलिक अनुसंधान एवं क्रियात्मक अनुसंधान में अंतर बहुत इंपॉर्टेंट है। तो नेक्स्ट वीडियो को भी ज़रूर देखिएगा। तो दोस्तों ये थी हमारी आज की वीडियो, आशा करती हूँ आपको वीडियो पसंद आई हो। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कर दीजिए, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ में लगे बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए, जिससे आपको मेरी वीडियोस की नोटिफिकेशंस भी मिलते रहे। मिलता है नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अपना खूब ख्याल रखिए। Bye bye.